देश के इंफरस्ट्रक्चर को आधुनिक बनाने के लिए चल रहे महायग्य ने आज एक नई गाती हासिल की है सिर्फ बीते दस बारा दिन की ही बात करें तो आधुनिक डिजिटल इंफरस्ट्रक्चर की मदद से किसानों के खाते में सीधे अठारा हजार करोड रुपिय से ज़्यादा ट्रांस्पर किये गए दिल्ली मेट्रो की एरपोर्ट एक्स्प्रेस लाइंग पर नेशनल कॉमन मोबिलिटी कार की शुरुवात हुई उसी प्रकार से ड्राइवर लेस मेट्रो उसका भी आरंभ हुआ गुजरात के राजकोट में एम्स तो ओडिसा के संबलपुर में आयायम इसके पर्मेनेंट केंपस का काम शुरू हुआ दुनिया की बहतरीन टेक्नोलोजी के साथ देश के च्छे शहरों में च्छे हजार घर बनाने का काम शुरू हुआ नेशनल एटमिक टाइम स्केल और भारतिय निर्देश एक द्रव्य प्रनाली राष्ट को समर्पित की गई देश की पहली नेशनल एइनवारमेंटल स्टांडर्ट लेबोरिटी का सिलान्यास हुआ 450 किलोमेटर लंबी कोची मेंगलूरू गैस पाइप्लाइन का लोकारपण हुआ महराश्टर के सांगोला से पस्चिम मंगाल के सालिमार के लिए सौवी किसान रेल चली और इसी दरान इस्टरन डेडिकेटेड फ्रेट कोरिडोर के न्यू भावपूर न्यू खुर्जा फ्रेट कोरिडोर पर पहली मालगाड़ी चल पड़ी और अब आज वेस्टरन डेडिकेटेड फ्रेट कोरिडोर का तिन सो छे किलोमेटर लंबा ये कोरिडोर देश को समर्पित हुआ है सोचिए सिरफ दस बारा दिन में इतना सब कुछ और ये तो मैं उन बातों के कह रहा हूँ जिस मैं जुड़ने का मुझे सोभागी मिला लेकिन इसके सिवाए भी भारत सरकार के अन्यमंत्रियों के द्वारा अनेक वीत महत्वपून सेंकडो प्रकल्प इस 2021 के प्रारम से ही लोकारपन का सिल्सिला चल रहा है जब नए साल में देश का आगाज अच्छा है तो आने वाले समय और भी शांदार जांदार होना तय है इतने लोकारपन इतने सिलान्यास इसलिए भी महत्वपून है क्योंकि भारत ने ये सब कोरोना के इस संकट भरे कालखण में किया है कुछी दिन पहले भारत ने कोरोना की दो मेड इन इंडिया वैक्सिन भी स्विकृत की है भारत की अपनी वैक्सिन ने देश वासियों में नया आत्म विश्वास प्यादा किया है 2021 की शुरुवात के महोल में आरब से ही भारत की ये तेजी आत्म निर्भरता के लिए गती ये सारी बाते देख करके सुन करके कौन हिंदुस्तानी होगा कौन मा भारती का लान होगा कौन मा भारत को प्रेम करने वाला व्यक्ति होगा जिसका माथा गर्व से उंचा न हो आज हर भारती एक आवान है नहम रुकेंगे नहम ठकेंगे हम सब मिलकर सब भारती मिलकर और तेजी से आगे बढ़ेंगे